हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? अल्हम्दुलिल्लाह हम भी खैरियत से हैं। तो आ जाइए हमारे vlogs अब देखना शुरू कर दीजिए, हमारी जर्नी शुरू हो गई है और ये हम निकल चुके हैं नोएडा होते हुए, कालिंदी कुंज से नोएडा होते हुए हम नई दिल्ली रेलवे स्टेशन के लिए जा रहे हैं। और सॉरी, बहुत बहुत हम आपको ब्लॉग कंटिन्यू नहीं दे पाए हैं। और थोड़ा सा ये देख लीजिए व्यू हमारा, ये नोएडा से जो ये यमुना ब्रिज है उस पर से होके जा रहे हैं, काफ़ी बड़ा है तो जो लोग नहीं जानते वो लोग सब देख लेंगे और समझ जाएंगे ये यमुना ब्रिज है। उस पर से होते हुए हम नोएडा से निकल करके और फिर नई दिल्ली रेलवे स्टेशन पहुँचे थे। और हाँ गाइस, हमारे साथ में एक ट्रेजडी हो गई थी, इसलिए हम ब्लॉग्स नहीं दे पाए थे कि हमारे साथ में हमारी जो बेटी है उसका पैर फ्रैक्चर हो गया था। जहाँ Kanpur शादी में थे वहाँ पर उसका पैर स्लिप हो गया था गेस्ट हाउस में रिसेप्शन वाले दिन, और उस, उसके पैर में फ्रैक्चर हो गया था। तो जाहिर सी बात है कि हम उसमें बहुत ही ज़्यादा परेशान थे, बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो चुके थे हम लोग। इंजॉय तो सारा कर लिया है, सारा शादी अटेंड कर ली है, उससे आप लोगों को सब कुछ देखने को मिलेगा। और फ्रेंड्स ये देखिए, ये नोएडा में पार्क बना है, हाथी पार्क, जो ये मायावती जी ने बनवाया था। ये इतना बड़ा इतना बड़ा बना है, जब वो सीएम थी, यूपी सीएम, उस टाइम का ये बना हुआ है। तो ये ये देखिए, इसमें शायद ये अशोक स्तंभ जो बोलते हैं, ये पिलर, वो है अशोक पिलर। और ये अंदर का व्यू है उसका थोड़ा सा। हम अपनी गाड़ी से ही कवर कर रहे थे इसको, थोड़ा सा कैप्चर कर लिया है आप लोगों के लिए। तो देखिए यहाँ पे पिजन्स इस कदर के थे, इतने थे। दिल्ली में तो खैर वैसे भी बहुत हैं हर जगह। और ये हमने आप लोगों को दिखाया है, वो लोग दाना चुग रहे थे, उड़ रहे थे, तो काफ़ी अच्छा लग रहा था। ये हमारा ग्यारह बजे का टाइम है दिन का, और हमारी पौने एक ट्रेन थी, एक बज के चालीस मिनट की ऐसे करके कुछ ट्रेन थी, दुरंतो। ट्रेन भी बहुत गज़ब की थी। साढ़े पाँच बजे हम Kanpur उतर गए थे, ये पौने एक बजे से, सिर्फ पाँच घंटे की हमारी जर्नी थी, कोई स्टॉपेज उसका नहीं था। दिल्ली से सीधा Kanpur, और Kanpur से फिर वो अपना आगे होती हुई आगे होती हुई चली जाती है, कहाँ जा रही थी पता नहीं। बहरहाल वो हमारा सफ़र बहुत अच्छा था। बस थोड़ा सा अपनी बेटी को लेकर के हम बहुत ज़्यादा परेशान हो गए, बहुत ज़्यादा अपसेट हुए उसको। और अभी भी उसका पैर ठीक नहीं है, प्लास्टर, कच्चा प्लास्टर था, हमने उन्नाव में जा कर के करवाया, Kanpur में दिखाया। और ये सब करते करते उन्नाव, सफ़ीपुर, Kanpur, हमारे vlogs हर जगह के आएंगे। पूरी शादी जहाँ जहाँ भी हम गए हैं, पंद्रह से सोलह दिन का हम पूरा टूर आप लोगों को इंशाअल्लाह आप लोगों से शेयर करेंगे। आप लोग फुल एंजॉय करिएगा और स्किप बिल्कुल भी नहीं करिएगा हमारे वीडियोस को, और इंशाअल्लाह काफ़ी मज़ा आएगा। और ये देखिए जो ये रेड लाइट ऑन ऑफ करके ये जो दिखा रहे हैं, बोर्ड लिए खड़े हैं यहाँ पे रेड लाइट का, तो ये का हमारा वीडियोस देख करके हंस, सॉरी जो हम ये इनको शूट कर रहे थे तो ये हंस रहे थे देख करके, कुछ समझ रहे होंगे कि ये व्लॉग बन रहा है या वीडियो हमारा शूट हो रहा है। तो हमने इनको काफ़ी कैप्चर जूम करके।
और ये गाइज़ हमारा नई दिल्ली रेलवे स्टेशन बस आ गया है, ये देखिए। और बहुत भीड़ थी, बहुत भीड़ थी तो थोड़ा सा नीचे का नहीं लिया, फिर ऊपर जीने से जा कर के एस्केलेटर से हम लोग चढ़े थे, सामान था और ट्रेन भी हमारी राइट टाइम थी एकदम। खैर हम पाँच से दस मिनट पहले उसमें बैठ गए थे जा कर के। और ये देखिए सारे कुलीज़ की इस कदर के एक्टिव रहते हैं यार, बड़ा बहुत ही देख करके वो लगता है कि ये भी तो इंसान है, बंदे हैं और कैसे बेचारे। <clears throat> और ये हमारे यहाँ भाई ऑटो ड्राइवर हैं, इनको भी आप लोग देख लीजिए बेचारे, इन्होंने हमारा चैनल सब्सक्राइब करा था और आप लोगों से हेलो हाई कर रहे हैं और ये एस्केलेटर से जाने देखिए भीड़ देखिए किस कदर की उधर उतरने वाले में भी और इधर चढ़ने वाले में भी। तो हम रुके हुए थे नीचे, बच्चे ऊपर जाके सामान रखा है, फिर एक बच्चा वहीं रुक गया, एक बच्ची नीचे आ गई, उसने फिर सामान लिया, फिर हम लोग दोनों साथ में चले गए। ये देखिए ऊपर से स्टेशन का नज़ारा देखिए आप लोग। और ये हमारी बेटी सूटकेस अपना ले करके अपनी कोच की तरफ़ बढ़ रही हैं, पीछे हम लोग आ रहे हैं। तो गाइज़ बहुत मज़ा आया था, बहुत फुल इंजॉय करा है, बहुत ही अच्छा लगा, आप लोग भी इंजॉय करिए। बस दुआ करिएगा कि हमारी बेटी का पैर जल्दी से अच्छा हो जाए, बेहतर हो जाए, वो माशाल्लाह से अपनी जगह पर आ जाए जैसी थी एकदम नॉर्मल। अल्लाह ताला ने जैसी प्यारी सी बच्चियाँ दी हैं वैसे ही हमारा नसीब भी उनका बच्चों का अच्छा करे हमारे। और ये हमारी हमारी ट्रेन है, काफ़ी अच्छी थी, बहुत ही बहुत ही अच्छी थी। और ये गाइस देखिए हमारे बर्थ के सामने वाली बर्थ पे जो ये कपल था, ये शायद पंजाबी, हिंदू पंजाबी कपल था, लेकिन फिर बहुत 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 ही क्यूट, बहुत ही लवली कपल था। एजेड थे काफ़ी, लेकिन बड़ा अच्छा लग रहा था इन लोगों को देख करके। थोड़ी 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 की हल्की हल्की नोक झोंक हो रही थी, अच्छी अच्छी बातें हो रही थी, हंस रहे थे, बोल रहे थे, टेंशन कर रहे थे, बड़ा मज़ा आ रहा था। ये लोग शायद बिहार जा रहे थे, दरभंगा या पटना जा रहे थे, तो हमने इनको थोड़ा सा कैप्चर कराया है।
शाम हो गई है, शाम का कितना टाइम हो रहा होगा? साढ़े चार? चार? चार बज रहा है शाम का। अब हम Kanpur पहुँचने ही वाले हैं इंशाल्लाह, बस एक घंटे के बाद में। और ये आप लोग
तो नहीं आ रही है कैमरे में? हाँ तो ये आ रहा है पूरा।
बंद बंद कर दो।
तो गाइज़ आ जाइए, अब ये देखिए हम Kanpur पहुंच गए हैं। Kanpur का रेलवे स्टेशन है, पूरा नहीं हम कैच कर पाए हैं, आप लोगों को नहीं दिखा पाएंगे उतरते चढ़ते ये सब चीज़ें कि मुश्किल होता है, सामान होता है बहुत सारा और उतरना चढ़ना फिर थोड़ा रिस्की भी होता है। ये हमारा सारा लगेज रखा हुआ है। और ये ये देखिए फाइनली हम Kanpur पहुंच गए हैं और अपना डायरेक्ट हम अपनी ससुराल गए थे, जो हमारी मामू ससुर का जो घर है वहीं। अभी वहाँ का हम ड्राइंग रूम दिखाएंगे वहाँ तक का, बस बाकी फिर पूरा घर नहीं कैप्चर करा था। और ये Kanpur हम रिक्शे से फिर घर पहुँच गए थे। और हमारे भाई की, भाभी के भाई की शादी थी, उसमें अभी इसका नेक्स्ट व्लॉग जो आएगा तो वो शादी का व्लॉग होगा इंशाल्लाह। उन लोगों की बहुत ही अच्छी शादी हुई है और दूल्हा दुल्हन भी माशाल्लाह से बहुत अच्छे थे। ये देखिए हमारा ड्राइंग रूम है हमारी ससुराल का, थोड़ा सा ये वहाँ का व्यू है। तो आप लोग भी इंजॉय करिए, अपना बहुत सारा ख्याल रखिए, हमारी बेटी के लिए दुआ करिए।